हेलो फ्रेंड, मैं नवनीत एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel knowledge N.K में। फ्रेंड्स, आज मैं यहां पर एक ऐसे टैबलेट की बात करने जा रहा हूं जो कि डॉक्टर द्वारा उन मरीजों को लिखा जाता है जिनको low blood pressure की प्रॉब्लम होती है। इस टैबलेट का नाम जानने से पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि जो सामान्य रक्तचाप यानी नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है वो कितना होता है। तो जो सामान्य रक्तचाप यानी कि नॉर्मल ब्लड प्रेशर किसी भी व्यक्ति का होता है वो होता है 120 ऑब्लिक 80 एम एम एच जी। इसका मतलब ये होता है कि सिस्टोलिक जो प्रेशर होगा वो 120 एम एम एच जी होगा और डायस्टोलिक जो प्रेशर होगा वो 80 एम एम एच जी। ये एक हेल्दी जो पर्सन होता है उसका ब्लड प्रेशर होता है। अब अगर किसी का ब्लड प्रेशर वो सिस्टोलिक ब्लड प्रेशर अगर 90 से नीचे चला गया और जो डायस्टोलिक ब्लड प्रेशर है वो 60 एम एम एच जी के नीचे चला गया तो फिर ये माना जाता है कि व्यक्ति को low blood pressure यानी हाइपोटेंशन की प्रॉब्लम हो गई है। कई सारी और भी ऐसी कंडीशंस होती हैं जिनमें व्यक्ति को जो है low blood pressure की समस्या हो जाती है। जैसे जब कोई भी महिला प्रेगनेंसी की जब इनकी स्टेज होती है तो उनमें भी जो है कभी-कभी low blood pressure की प्रॉब्लम हो जाती है, पर ये प्रॉब्लम बाद में ठीक हो जाती है। इनमें बहुत ज़्यादा low blood pressure की दवाई की कोई ज़रूरत पड़ती नहीं है। इसके अलावा अगर किसी भी व्यक्ति को सेप्सिस हो जाए यानी कि उनकी बॉडी में इन्फेक्शन हो जाए तो चांसेस होते हैं कि व्यक्ति का जो ब्लड प्रेशर है वो नॉर्मल से कम हो जाए, यानी उनको low blood pressure की प्रॉब्लम हो जाए। पर इस केस में भी low blood pressure की दवाएं ज़्यादातर नहीं चलती हैं, बल्कि व्यक्ति को जो है एंटीबायोटिक्स दे के और, और दवाइयाँ जो है दे के उनका जो इन्फेक्शन है उसको कंट्रोल कर लिया जाता है। और इसके अलावा कुछ और कंडीशंस होती हैं जिनमें व्यक्ति का ब्लड प्रेशर लो हो सकता है। जैसे अगर व्यक्ति को अनीमिया हो जाए, उसके अंदर खून की कमी हो जाए तो भी चांसेस होते हैं कि व्यक्ति को low blood pressure की समस्या हो जाए। या अगर लैक ऑफ न्यूट्रिशन है यानी कि व्यक्ति को जो आहार मिलना चाहिए, उसको खाना पीना मिलना चाहिए, वो व्यक्ति को मिल नहीं पा रहा है, तो इस कंडीशन में भी व्यक्ति का जो ब्लड प्रेशर है वो लो हो सकता है। इसके अलावा कई लोगों को हार्ट से रिलेटेड प्रॉब्लम होती है, उन लोगों को भी low blood pressure की प्रॉब्लम हो जाती है। और कभी-कभी लो साल्ट इंटेक यानी नमक कम खाने की वजह से भी low blood pressure की समस्या हो जाती है। पर ये सारी समस्याएं ऐसी हैं जिनमें कि low blood pressure की दवाइयाँ नहीं चलती हैं, बल्कि जिस वजह से low blood pressure की समस्या आ रही है उसको ट्रीट किया जाता है और low blood pressure की जो समस्या है वो अपने आप ख़त्म हो जाती है।
अगर किसी को low blood pressure की समस्या है तो उनमें सिम्टम्स क्या आते हैं, लक्षण क्या आते हैं? तो इनमें कई तरह के सिम्टम्स आ सकते हैं, जैसे व्यक्ति को चक्कर आ सकता है, अचानक से वो व्यक्ति गिर सकता है, उसको उस समय पसीने आ सकते हैं। इसके अलावा व्यक्ति को बराबर थकान सी लगी रहेगी, उसको कमज़ोरी सी हमेशा बनी रहती है। इसके अलावा वो किसी चीज़ पर कंसंट्रेट नहीं कर पाता है। कभी-कभी व्यक्ति low blood pressure की वजह से जो है डिप्रेशन में भी जा सकता है। तो ये कुछ लक्षण होते हैं जिससे आप पहचान सकते हैं कि आपको low blood pressure की प्रॉब्लम है। पर केवल इन लक्षण से आप पूरी तरह से ये कंफर्म नहीं कर सकते कि आपको low blood pressure की प्रॉब्लम है। ऐसे में आपको Blood Pressure की जो मशीन्स आती हैं उनसे अपना Blood Pressure ज़रूर चेक कराना चाहिए। अगर उसमें आपका Blood Pressure लो आता है तो फिर आपको Blood Pressure की दवाएं चलेगी। जिन लोगों को low blood pressure की प्रॉब्लम रेगुलर रहती है वो उनको कुछ चीज़ें अवॉइड करना चाहिए और ये चीज़ें अवॉइड करके वो अपने जो low blood pressure की समस्या है उसको बढ़ने से रोक सकते हैं। जैसे जिन लोगों को low blood pressure की प्रॉब्लम है, अगर वो बैठे हैं या फिर लेटे हैं तो उनको अचानक से नहीं उठना चाहिए, क्योंकि अचानक से उठने पर चांसेस होते हैं कि उनका Blood Pressure लो हो जाए और उनको चक्कर आ जाए। दूसरा, व्यक्ति को अल्कोहल लेने से बचना चाहिए और इसके अलावा जो है व्यक्ति को काफ़ी मात्रा में जो है पानी पीना चाहिए और व्यक्ति को जो है लो कार्बोहाइड्रेट वाली जो सब्जियां आती हैं या फल आते हैं उनका इस्तेमाल कर, करते रहना चाहिए। इसके अलावा व्यक्ति को साल्टी फूड का इस्तेमाल करना चाहिए। व्यक्ति जो है अगर उसको लग रहा है कि उसको लो ब्लड, उसका Blood Pressure जो है वो लो हो रहा है, तो ऐसे वक्त में व्यक्ति जो है चाय या कॉफ़ी पी सकता है, जिससे कि उसका Blood Pressure जो है वो राइज़ कर जाए, बढ़ जाए। तो ये सारी चीज़ें हैं जिनको भी low blood pressure की प्रॉब्लम है, अगर वो ये सारी चीज़ें अपना लेंगे, इनको रेगुलर अपने लाइफ में शामिल कर लेंगे तो उनको जो low blood pressure वाली समस्या है वो आगे बढ़ने नहीं पाएगी। अब जिनको रेगुलर low blood pressure की प्रॉब्लम हो रही है उनको gutron नाम की एक tablet आती है या गोली आती है जिसको डॉक्टर द्वारा उनको दिया जाता है और ये दो स्ट्रेंथ में आती है, एक 2.5 mg में आती है और 5 mg में आती है। gutron tablet में अगर साल्ट की बात करें तो इसमें मिडोड्रिन हाइड्रोक्लोराइड नाम का एक साल्ट पाया जाता है और यही साल्ट जो है व्यक्ति के Blood Pressure को राइज कर देता है, यानी कि उनके low blood pressure को बढ़ा देता है। अब ये जो मिडोड्रिन हाइड्रोक्लोराइड होता है ये काम कैसे करता है? मिडोड्रिन हाइड्रोक्लोराइड जो है ये जो ब्लड वेसल्स होती हैं हमारी बॉडी में, उसमें जो नर्व्स गई होती हैं उसको स्टिमुलेट कर देता है। जब ये नर्व्स जो है ब्लड वेसल्स की स्टिमुलेट हो जाती हैं तो जो ब्लड वेसल्स होती हैं वो टाइट हो जाती हैं। टाइट होने की वजह से जो है व्यक्ति का Blood Pressure बढ़ जाता है। अब ये tablet लेने के क्या तुरंत बाद जो है Blood Pressure बढ़ जाता है तो इसको लेने के करीब 15 से 20 मिनट बाद जो है Blood Pressure राइज़ होना शुरू होता है, बढ़ना शुरू होता है और लगभग 30 मिनट बाद जो है Blood Pressure वो लगभग नॉर्मल Blood Pressure के बराबर हो जाता है। तो अचानक से इसको लेने से Blood Pressure हाई नहीं होगा। Gutron tablet की डोज़ की बात कर लें तो डोज़ हमेशा डिपेंड करती है कि व्यक्ति की कंडीशन क्या है और व्यक्ति का एज क्या है, व्यक्ति का वेट क्या है। तो हो सकता हो किसी किसी को gutron 2.5 mg दिन में तीन बार भी चले, या हो सकता हो किसी व्यक्ति को जो है gutron जो नाम की गोली है वो दिन में एक बार चले। तो खुद से ये आप डिसाइड नहीं कर पाएंगे, आप डॉक्टर की सलाह के बिना इस tablet को बिल्कुल इस्तेमाल मत करें। Gutron tablet के साइड इफ़ेक्ट की बात कर लेते हैं तो इसका जो साइड इफ़ेक्ट देखा गया है, किसी किसी को हेडेक की प्रॉब्लम हो सकती है, किसी को स्किन रैशेस की प्रॉब्लम हो सकती है, किसी को बैक पेन हो सकता है या किसी की स्किन ड्राई हो सकती है इसको लेने के बाद। कभी कभी जो है किसी किसी को इसको लेने के बाद डिजीनेस यानी कि चक्कर, वॉमिटिंग भी उनको अचानक से लग सकती है। तो अगर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम व्यक्ति को इस tablet को लेने के बाद आती है तो वो इसका इस्तेमाल तुरंत बंद कर दे और अपने डॉक्टर से इस चीज़ को ज़रूर बताएं। Gutron tablet को किन लोगों को अवॉइड करना चाहिए, तो अगर आपको डायबिटीज़ की प्रॉब्लम है या कभी डायबिटीज़ की प्रॉब्लम पहले भी रही हो तो इस चीज़ को डॉक्टर को ज़रूर बताएं और ऐसे लोग जो है Gutron tablet को लेने से बचें। इसके अलावा अगर आपको विज़न की प्रॉब्लम है, आपको साफ साफ दिखाई नहीं देता, तो ऐसे लोग भी जो है खुद से इस tablet का इस्तेमाल ना करें। अगर किसी व्यक्ति को लीवर और किडनी की डिसीज़ है या उसको हार्ट की कोई प्रॉब्लम है तो ऐसे लोग भी जो है डॉक्टर से सलाह ज़रूर लें इस tablet को लेने से पहले। एक चीज़ का और बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए कि अगर आप Gutron tablet का इस्तेमाल कर रहे हैं तो रात में खाना खाने के बाद और सोने से पहले इस tablet का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें, क्योंकि इसको लेने के बाद कभी-कभी व्यक्ति का Blood Pressure तीन से चार घंटे तक लगातार बढ़ जाता है। इसलिए इसको रात में खाना खाने के पहले लेना बिल्कुल अवॉइड करना चाहिए। कोशिश करिए कि चार से पाँच घंटे पहले ही इस tablet का इस्तेमाल कर लें, जिससे कि आपको ऐसी कोई भी प्रॉब्लम ना हो। आशा करता हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई हो तो दूसरों के साथ शेयर करना ना भूलें। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।